क्या आप सरकारी नौकरी की तलाश में हैं और घर बैठे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी करना चाहते हैं? अगर आपका उत्तर है हाँ, तो Preprise लेकर आया है आपके लिए रोजाना लगभग सात क्लासेस, जिसमें होंगे ढेरों सारे विषय, जैसा कि reasoning, science, Hindi, English, mathematics, Himachal GK. तो अगर आपने Preprise चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और नीचे बेल आइकन है, बेल आइकन को भी दबा दीजिए। तो करिए अपने सपनों को साकार Preprise के साथ।
तो आज का सेशन हम शुरू करते हैं HP GK के लिए। तो चंबा का है, आज हम चंबा का दूसरा पार्ट करेंगे। कल हमने चंबा की हिस्ट्री पढ़ी थी, चंबा की ज्योग्राफी पढ़ी थी। आज हम पढ़ रहे हैं चंबा के बारे में, चंबा के टेम्पल्स, चंबा में जो मेले मनाए जाते हैं उन सब के बारे में आज हम पढ़ेंगे। तो सबसे पहले मैं देखती हूँ कि किन किन को कल का लेक्चर कैसा लगा और आज कौन-कौन हमारे सेशन में आया है। सो वेलकम टू एवरीवन। और आपसे रिक्वेस्ट है कि जो इस वीडियो को देख रहे हैं, शुरू करने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और जो ये पहली बार देख रहे हैं प्लीज़ शेयर दिस वीडियो और सबसे पहले लाइक का बटन दबाएं, ठीक है। Himachal mixup production, Nagesh Kumar, hello to everyone. सिर्फ 12 students. Madhu Dadwal, good evening. Doctor Revati, good evening. Damini Sharma, good evening. Welcome Damini Sharma, welcome to the class again and hope this time you'll crack the paper. Everybody crack the paper, क्योंकि ये दामिनी शर्मा हमारे पटवारी सेक्शन से भी जुड़ी हुई थी। सो कंग्रेचुलेशंस अगर आपने पटवारी का पेपर क्रैक कर लिया है। Thank you so much. Suman Chauhan, good evening. Students, lecture बहुत थोड़ा सा लंबा है तो जल्द से जल्द प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि जल्द से जल्द लेक्चर में आएँ और इस लेक्चर को शेयर करें। I request everyone. Rachna Sharma, Akhilesh Sharma, Diksha Verma, Suman Chauhan, very good evening to everyone. तो शुरू करते हैं। ये है हमारा Himachal Pradesh GK सेक्शन। आज कर रहे हैं हम चंबा की लेक्स। चंबा की लेक्स जो हैं, झीलें, ठीक है। एक स्टूडेंट ने, कई स्टूडेंट्स ने मेरे को कल फीडबैक दिया था कि मैम हिंदी में होना चाहिए। देखिए स्टूडेंट्स, इंग्लिश में आपको देखना है, मेन मेन पॉइंट्स को आप नोटिफाई कर लीजिए। हम हिंदी में भी बोल रहे हैं, अगर आप बार बार उस लेक्चर को देखोगे और बार बार हम हिंदी में ही बोल रहे हैं, आपको ज़्यादा इंग्लिश में नहीं बोल रहे, अगर आप उसको देखोगे, पिक्चर्स के थ्रू देखोगे, चंबा के बारे में अगर आप रिलेट करोगे, जिनको हिंदी में प्रॉब्लम, इंग्लिश में प्रॉब्लम आ रही है वो याद कर सकते हैं। फिर भी हम कोशिश ज़रूर करेंगे, पर ये सेक्शन जो है कई लोगों को हिंदी में प्रॉब्लम है तो कई लोगों को इंग्लिश में प्रॉब्लम है। तो आप अगर पॉइंट्स को नोट डाउन कर लेते हो तो आपको अगर चैप्टर समझ आ जाता है, अगर आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाता है, फिर आपको दिक्कत नहीं आएगी। तो आप प्लीज़ ध्यान से सुने तो आपको क्लियर हो जाएगा। सबसे पहले लेते हैं हम खजियार लेक, ठीक है, लेक खजियार झील। आपको पता है Khajjiar is the main tourist spot of Chamba. कहाँ पे पड़ता है ये खजियार? पड़ता किस डिस्ट्रिक्ट में? क्योंकि हम चंबा ही पढ़ रहे हैं तो हम Chamba District में, लेकिन आसपास किसके है? डलहौजी, नियर बाय जो है वो डलहौजी, चंबा से 22 किलोमीटर दूर और डलहौजी में। लेकिन अब खजियार हम क्या है वहाँ पे आपने देखा होगा, जो लोग चंबा के हैं और कभी खजियार आए होंगे, आपने देखा होगा एक ग्राउंड के बीच में झील है। उस झील को जो उसकी समुंदर तल से उसकी ऊंचाई है वो है 6300 फीट, ये है फीट। और अगर हम ऐसे बात करें मीटर्स के हिसाब से तो ninety nineteen fifty one metres from sea level, ठीक है। और खजियार, इसका नाम खजियार क्यों पड़ा है? वहाँ पे एक नाग देवता का मंदिर है, खज्जी नाग। खज्जी नाग के बेसिस पे जो है इसका नाम खजियार पड़ा है। लेकिन खजियार के इसकी जो डेप्थ है इस झील की वो है थर्टीन फीट, इतनी गहरी है। सेकेंड, और इसकी एक चीज़ की खास बात बताऊँ, इसके आसपास जो है ना लेगून बना हुआ है, मतलब घास वगैरह लगा हुआ है, ठीक है। तो आपको खजियार लेक का नाम किस बेसिस पे पड़ा है? खज्जी नाग के बेसिस पे। खजियार का नाम, इसको एक और नाम की चंबा में मिनी स्विस या किस जगह को मिनी स्विस के नाम से जाना जाता है, वो है खजियार। किसने दिया था? विल्से ब्लेजर ने, ठीक है। कौन था ये? Vice chancellor of Switzerland university जो आया था और जिसने इसको खजियार को मिनी स्विस का नाम दिया 1992 में। कब दिया था? 7 जुलाई 1992 में इसको किसने दिया था? विल्से ब्लेजर, एनवे विल्से ब्लेजर ने इसको क्या नाम दिया गया था? मिनी स्विस। कब? 1992 में, ठीक है। कौन थे वो? Vice chancellor of Switzerland university. और एक चीज़ और बता देते हैं, उनका जो स्विस कैपिटल बर्ने थी वहाँ से उन्होंने मैप आउट किया है सिक्स वन नाइन टू किलोमीटर्स जो है उसके पॉइंट ऑफ व्यू से उसको मैप किया है ये खजियार जो प्लेस है। आई होप ये यहाँ क्लियर। आपसे पूछा गया जाएगा खजियार लेक, ऐसे ही क्वेश्चन आ जाता है, खजियार लेक कहाँ पे है? तो खजियार लेक कहाँ पे पड़ी? Chamba District में पड़ी। कितनी है समुद्र तल से ऊंचाई? 1951 मीटर्स। और अगर फीट के हिसाब से करें तो 6300। नेक्स्ट देखते हैं, मणिमहेश, देखो कल हमने मणिमहेश पीक भी की थी। मणिमहेश लेक कल हमने किया था मणिमहेश कैलाश पीक। मणिमहेश कैलाश पीक के आसपास एक झील है जहाँ पे लोग जो हैं इसको बोलते हैं पवित्र झील, गौरी कुंड के नाम से। गौरी कुंड ये जो है जहाँ पे लोग जो हैं वो स्नान करते हैं। कब? राधा अष्टमी के दिन। ये जो मणिमहेश लेक है यहाँ पे लोग जो है स्नान करने कब से आते हैं, मेला लगता है यहाँ पे। तो ये जो मणिमहेश मेला है ये शुरू कब होता है? जन्माष्टमी से शुरू होगा और राधा अष्टमी तक यहाँ पे जो है आपका लोग जो है स्नान लेते हैं। तो ये है क्या, जैसे ये लेक है यहाँ पे आपका कैलाश पीक है, उसके पाँव में यहाँ पे ये लेक है, ठीक है। तो ये कब है और इसमें सेक्रेड वाटर, इसकी जो समुद्र तल से ऊंचाई है वो है 4200 मीटर्स, ठीक है। आपको ये पता होना चाहिए कि मणिमहेश झील कहाँ पे है, ठीक है। आ, आप लोगों को पीडीएफ जो है वो आ, मिल जाएगी, डोंट वरी, पहले आप लेक्चर्स को देख लीजिए। हाँ, पीडीएफ जो है आपको बहुत जल्दी, अगर हमारे पास मैक्सिमम स्टूडेंट्स होंगे तब हम आपको पीडीएफ जो है वो प्रोवाइड कर देंगे, डोंट वरी, आपको पीडीएफ मिल जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट आता है चमेरा लेक। अब देखो जो दो लेक्स हैं वो नेचुरल लेक है और Chamera lake is the artificial lake, ये खुद बनाई है, आर्टिफिशियल लेक ऑफ चंबा। तो कई बार आपसे घुमाने के लिए क्वेश्चन पूछा which is the artificial lake of Chamba is Chamera lake. कितने एल्टीट्यूड में है, यानी समुद्र तल से उसकी ऊंचाई कितनी है, 763 मीटर्स। और ये बना किस पे है चमेरा डैम? रावी रिवर पे। अब मैं आपको एक कनेक्शन बताती हूँ। आपने पढ़ा होगा गोविंद सागर लेक, गोविंद सागर ये हम पढ़ेंगे। ये है हमारी हिमाचल की लार्जेस्ट आर्टिफिशियल लेक। अगर हम बात करें थोड़ा सा लिंक करने के लिए कि largest artificial lake of Himachal कौन सी है, वो है गोविंद सागर लेक। कहाँ पे पड़ती है? बिलासपुर पे। और ये किस नदी पे है? ये है आपकी सतलुज पे, यही पड़ा है। अब चंबा की जो आर्टिफिशियल लेक है वो क्या है? चमेरा डैम। और किस नदी पे बनी है? रावी रिवर पे, राइट। और इसके बेसिस पे जो हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट भी बना है चमेरा डैम पे, ठीक है। और इस चमेरा डैम से देखो ये जो आर्टिफिशियल लेक है इस पे ये जो मैंने आपको दिखाई है ना पिक, दैट इज़ ऑफ तलेरू जगह है वहाँ पे है। और यहाँ पे boating, water active, water sports activities भी इस डैम पे की जा सकती हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं।
माडल या महाकाली डल लेक। महाकाली लेक जो है ये कहाँ पे है? जो चंबा की एक विलेज है सानू और गुड़ियाल, ये कहाँ पे पड़ती है? साहू डिस्ट्रिक्ट के आसपास पड़ती है। वहाँ पे ये महाकाली डल लेक है। कितनी ऊंचाई पे है? बारह हज़ार फीट। बारह हज़ार फीट का मतलब है three six five seven metres, मतलब समुद्र तल से उसकी ऊंचाई फीट के हिसाब से नहीं पता चल रहा, तो आपको इतना पता होना चाहिए three thousand six hundred fifty seven feet जो है, मतलब मीटर्स जो है ये समुद्र तल से इतनी ऊंचाई पे है। इसका महाकाली नाम क्यों पड़ा? क्योंकि महाकाली जो है that is the main goddess of northern आपके ये हिमालयाज़ के लिए, और खजियार और मणि महेश लेक से ये सबसे बड़ी, उससे बड़ी है ये लेक। तो इस तरह से, और सराउंडेड बाय मतलब पीक, छोटी छोटी माउंटेन से कवर्ड है। आपको सिर्फ आपसे देखा ये नहीं पूछा जाएगा कि कितने उस पे है, ये सिर्फ इतना पूछा जाएगा कि ये जो महाकाली लेक है ये किस डिस्ट्रिक्ट में पड़ती है और इसकी समुद्र तल से क्या ऊंचाई है। नेक्स्ट देखते हैं घड़ासरू लेक। घड़ासरू लेक जो है वो चुराह तहसील of Chamba, 24 kilometres of from Tisa. Tisa से ये जो है 24 किलोमीटर दूरी पे पड़ती है। फीट 11,500 फीट, अगर हम इसकी वैसे बात करें दैट इज़ 3505 मीटर्स, ठीक है। सरकमफ्रेंस जो इसका घेराव है वो सिर्फ एक किलोमीटर के दायरे पे है, ठीक है। और गाली का टेंपल है। अब आती है लमडाल। लमडाल लेक जो है लमडाल भी बोलते हैं, लमडाल भी बोलते हैं। ये है 45 किलोमीटर्स फ्रॉम चंबा, धौलाधार की रेंजेस में पड़ती है। तो धौलाधार मैंने आपको बताया था, क्या बोलते हैं हम इसको, मौलक पर्वत। ये कौन सी नदी, कौन सी झील है जो धौलाधार की पहाड़ियों पे पड़ती है, वो है आपकी लमडाल लेक। और ग्रुप ऑफ सेवन लेक्स किसको बोला जाता है? लमडाल। कई बार आपसे क्वेश्चन आएगा चंबा की वो कौन सी झील है जो ग्रुप ऑफ सात झीलों का समूह है, तो वो है आपका लमडाल। और it is the largest lake of Chamba. सबसे बड़ी झील जो है चंबा की वो कौन सी है? लमडाल। यहाँ पे जो लोग हैं टूरिस्ट स्पॉट्स भी जाते हैं और कई बार यहाँ पे मेला भी लगता है, ठीक है। नेक्स्ट फेस्टिवल्स, अब आते हैं fairs and festivals. I hope कि आपको लेक सेक्शंस जो है वो क्लियर हो गया होगा। And I request students please like this video and share this video, क्योंकि जो स्टूडेंट्स आज हमारे साथ आए हैं उनको ये लेक्चर कैसा लगा है आप अपना फीडबैक कमेंट सेक्शन पे डाल लें। और जितना अभी तक किया है वो किसको समझ आ गया है और किस आपको ये लेक्चर बोर तो नहीं लग रहा। और अभी हमने किया है झील यानी लेक्स की हैं, अब हम कर रहे हैं फेस्टिवल्स ऑफ चंबा। तो आप अपनी कॉपी पे या आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो स्क्रीनशॉट लीजिए, but I request everyone to share this video and उससे पहले, पढ़ने से पहले प्लीज़ एक बार लाइक कर दीजिए, ठीक है।
पवन कुमार मैम हिंदी मीडियम में देखिए स्टूडेंट्स, होता तो नोट नोट्स बनाने के लिए ठीक होना था। देखिए पवन कुमार जी, अगर आप इसको एज ए लिख लो, आप थोड़ी बहुत इंग्लिश तो जानते हैं, ठीक है, फिर भी हम कोशिश करेंगे कि आपको हिंदी में जो है नोट्स दे दिए जाएं, कोशिश हमारी पूरी रहेगी। लेकिन मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि अगर आप इस वीडियो को बार बार सुनेंगे और बार बार इन चीज़ों को पढ़ेंगे तो आपको ये लेक्चर क्लियर हो जाएगा। फिर भी मैं आपसे ये नहीं कह रही, मैं कोशिश पूरी करूँगी कि आपको इसको हिंदी में लाया जाए, लेकिन आपसे रिक्वेस्ट है कि ट्राई टू लर्न कंसेप्ट को बार बार देखिए तो आपको लर्न हो जाएगा, ठीक है। मधु डडवाल जी, आ, जो है ये सारे आपको एमसीक्यूज, टेन इयर्स पेपर्स ये सब करेंगे। जैसे जैसे डिस्ट्रिक्ट कवर होती जाती है वैसे वैसे आपको होमवर्क सेक्शन भी आएगा बीच में, जैसे हम पहले करते थे। होम होमवर्क सेक्शन में आपको जितने भी क्वेश्चंस हैं, लास्ट में आपको करंट अफेयर्स, रीसेंट क्वेश्चंस, पुराने क्वेश्चंस, एक होमवर्क सेक्शन में दस दस क्वेश्चंस दिए जाएंगे। आप मुझे कमेंट सेक्शन में एक तरह से आपका जिसको बोल सकते हैं नोट्स भी बन जाएंगे। तो अभी हम लेक्चर को शुरू कर रहे हैं, तो आपके साथ बहुत जल्दी नेक्स्ट वीक से आपके होमवर्क सेक्शन भी शुरू हो जाएगा, ठीक है। अब आता है आपका Minjar fair. Minjar fair, these are the festivals of Chamba, festivals and fairs, ठीक है। अब ये क्या है मिंजर, ये एक इंटरनेशनल अंतर्राष्ट्रीय त्यौहार है। कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है last week of Sunday, last week of Sunday in the month of July. मतलब जो जुलाई का लास्ट संडे होता है, लास्ट हफ्ते का जो लास्ट संडे होगा, और अगस्त तक चलता है, पहले वीक ऑफ अगस्त, ठीक है। मतलब जुलाई का लास्ट हफ्ता और अगस्त का फर्स्ट वीक, वहाँ तक चलेगा। और इसके बाद यहाँ पे मैंने लिख दिया in the month of August नहीं, जुलाई एंड अगस्त, ठीक है, last Sunday of July. Minjar fair है क्या? आपने देखा होगा कि जो भुट्टे होते हैं उन भुट्टों के प्लांट्स के ऊपर जो होता है वो आ जाती है, उनके फूल अंकुरित निकलना शुरू कर देते हैं, ठीक है। टेसल निकल, जो इंग्लिश में बोलते हैं उसको टेसल, ठीक है, वो निकलना, मेज फ्लावर्स निकलना शुरू हो जाते हैं। जब मेज फ्लावर मक्की जब पकती है उस टाइम पे क्या होता है, ये फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जाता है। पुराने टाइम पे ये फेस्टिवल साहिल वर्मन के टाइम पे जो है सेलिब्रेट किया जा रहा था, सेले मतलब उस टाइम पे। तो उस टाइम पे क्या होता था, ये जो भुट्टा है उसकी जो ऊपर की उपज होती है उसको जो है साहिल वर्मन को दिया जाता है।
आज क्या होता है, आज जो लोग हैं वो मिंजर का टेसल बनाते हैं और हाँ मतलब जिस दिन मिंजर होती है बहन जो है वो अपने भाई को जो है एक तरह से मिंजर बांधती है। लेकिन लास्ट डे पोजीशन क्या होता है कि लास्ट डे जो है जब मिंजर जो है पूजा करनी है तो मिंजर कहाँ चढ़ाई जाती है, ये चढ़ाई जाती है आपके लक्ष्मी नारायण टेम्पल में। वहाँ से जब इसको जिस दिन सात दिन का ये त्यौहार होता है, सातवें दिन जो है मिंजर नदी में प्रवाहित की जाती है। ये त्यौहार जो है इसमें काफ़ी फन एंड फेस्टिवल सब कुछ होता है, एग्जीबिशंस लगते हैं, लेकिन मेन जो इसका कंसेप्ट है वो है कि इस दिन जो होता है पहले तो लोग मिंजर बलि देते थे, लेकिन आजकल उस बलि को बंद करने के लिए बंद कर दिया गया। और लास्ट में क्या होता है कि जो लास्ट संडे मतलब पहला अगस्त का जो लास्ट संडे, पहला अगस्त का जो संडे आता है उस दिन में सातवें दिन जो है जैसे एक, एक कॉइन, एक नारियल, उसको एक कपड़े में बांध के, रेड कपड़े में बांध के जो है थोड़ी सी टेंटिकल्स वो कहाँ पे डाल दी जाती हैं, वो डाल दी जाती है रावी नदी में प्रवाहित कर दिया जाता है। इट्स टू जस्ट वरुण देवता जो हैं उनको जो है खुश करने, मतलब वरुण देवता को चढ़ाया जाता है। एक और चीज़ मैं बता दूं, इस दिन जो है मतलब कुंजड़ी मल्हार के गाने जो हैं वो बहुत गाए जाते हैं। तो ये फेस्टिवल है और कब मन कब से मनाया जाता है, राजा साहिल वर्मन के टाइम पे। खूब सारा प्रोजेशन निकलता है, रैलीज निकलती हैं, ठीक है। सूही फेयर, सूही फेयर जो है वो चंबा टाउन में मंथ ऑफ अप्रैल, बैशाख से पहले। क्या है सूही फेयर? सूही फेयर में जो राजा साहिल वर्मन की जो वाइफ थी सुनैना, कहा जाता है कि चंबा में एक टाइम पे पानी नहीं था, तो जो राजा थे साहिल वर्मन, उन्होंने पानी की लाने की बहुत कोशिश की लेकिन पानी नहीं आया। तो रात को सपना आया कि अगर वो अपने घर में से किसी की एक बलि देंगे तो बलि जो है वो आ, मतलब किसी की भी, तो कहा जाता था बेटे की बलि, लेकिन बेटे की बलि नहीं दी तो रानी ने अपनी बलि देने की सोची। तो रानी की जो बलि थी, मतलब रानी ने जब अपनी बात की कि मैं बलि देती हूँ, तो उस टाइम पे रानी को खूब सजा कर पालकी में बिठाकर जो है जब रानी ने अपनी बलि दी थी, एक जगह है यहाँ पे मलून, वहाँ पे जाकर रानी ने अपनी बलि दी थी। जैसे ही बलि दी थी तो वैसे ही चंबा में पानी पानी हो गया था। तो उसकी याद में ये त्यौहार मनाया जाता है। और ये बेसिकली जो त्यौहार है that is for women and child, children के लिए, बच्चे, मतलब खासकर ये औरतों का त्यौहार है। यहाँ पे जो औरतें हैं वो गुर्रई डालती हैं बड़े बड़े चोले पहन के, और उस दिन जो है मतलब नैना, सुनैना देवी था उनका नाम, और इस दिन जो है सीकरी, इसको सीकरी फेयर भी बोलते हैं, और लोग जो है वो सुकरात गाते हैं, गाना जो है वो सुकरात है। तो आई होप कि यहाँ तक आपका क्लियर होगा। धीरज कुमार, क्या ये रियल स्टोरी है क्या? Yes, this is the real story of this place.
ठीक है। नेक्स्ट भरमौर जात्रा। भरमौर जात्रा क्या होती है? मणि महेश जात, मणि महेश जब मेला लगता है उस टाइम पे ये जो है भरमौर जात्रा होती है। ये भरमौर जात्रा कहाँ से शुरू होती है? ये होती है लक्ष्मी नारायण से। लक्ष्मी नारायण से शुरू होगी और कहाँ पे जाकर लगती है? भरमौर के जो भरमौर में टेम्पल्स हैं, चौरासी टेम्पल्स, वहाँ पे हरिहर का टेम्पल पे जो है पूजा होती है, नरसिंह टेम्पल, गणेश टेम्पल, लक्ष्मणा देवी, ये सारे जो चौरासी टेम्पल्स हैं, चौरासी टेम्पल कहाँ पे? भरमौर में। वहाँ पे जाकर हर दिन जो है कीर्तन वगैरह जो भी है वो पूरा पोजीशन होता है। और लोग जो हैं जैसे म्यूजिशियंस, नगाड़ा, ढोल, जो आपकी राणा सांगा होता है, कर्नल, ये सारे ढोल बजाकर जो है शिवजी की पूजा की जाती है। तो भरमौर जात्रा जो है ये शुरू कहाँ से होती है? लक्ष्मी नारायण टेम्पल से। कब शुरू होती है? जन्माष्टमी के दिन, और छः दिन तक ये यात्रा चलती है। लोग चंबा से भरमौर जो है वो पैदल जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है लीशु। ये जो है लीशु त्योहार, ये एक रिमोट एरियाज ऑफ भरमौर में मनाया जाता है। बेसिकली ये जो है पहला बैशाख आने से पहले मनाया जाता है रिमोट एरियाज में, और लोग जो है इसमें डांस वगैरह करके, फन वगैरह करके इस त्यौहार को मनाते हैं। नेक्स्ट आता है बैशाखी। इसको चंबा में बसोआ कहते हैं, ठीक है। जब आपका सूही मेला लगता है तो उसमें भी ये गाना आता है, आया बसोआ। बसोआ से पहले सूही फेयर मनाया जाता है। और बैशाखी जो होती है जिसको हम तेरह अप्रैल को मनाते हैं, इसको बोलते हैं फर्स्ट बैशाख हिंदू न्यू ईयर, ठीक है। और इसमें क्या होता है, जो लोग हैं यहाँ पे कैसे मनाते हैं, जो पिचर्स मिट्टी के घड़े होते हैं उन पे जो है उनको पूरे मटके को भर लिया जाता है और उसके बाद उनको जो है उसके ऊपर बीजरी नहीं होती है जो जैसे लोग पूजा करते हैं तो वो बीजरी डालते हैं या सीड्स डालते हैं उससे, उसके बाद वो जो खेती लगती है उसको ब्राह्मण्स को दे दिया जाता है, दैट इज़ बसोआ, ठीक है। उसके बाद नाग पंचमी। नाग पंचमी जो है ये सितंबर के महीने में मनाया जाता है, यानी जेठ महीने में। और इसमें जो है लोग जो हैं, चंबा में नाग देवता का मंदिर है और चंबा के जितने भी लोकल एरियाज़ हैं, जो जिस तरह से चंबा में शिव को शिव भूमि माना जाता है भरमौर को, वैसे ही लोकल डाइटी जो है यहाँ की वो नाग देवता है। तो नागों की पूजा भी जो है वो नाग पंचमी के दिन जो है यहाँ पे की जाती है। जो यहाँ पे चंपावती टेम्पल है, चंपावती टेम्पल के पास ही नाग देवता, और साल में वो एक ही बार खुलता है जब नाग पंचमी होती है। भोजड़ी, भोजड़ी जो होती है जिस दिन मिंजर लगती है, मिंजर के बाद जो त्यौहार मनाया जाता है उसको बोलते हैं भोजड़ी फेयर, जिसमें जो है छोटे छोटे, जिस तरह से भोजड़ी का मतलब अब गिफ्ट ऑफ मनी जो है वो बच्चों को दी जाती है टू सेलिब्रेट, मतलब मिंजर के बाद जो सेलिब्रेशंस होती हैं उसको हम बोलते हैं भोजड़ी फेयर, ठीक है।
रथ रथनी, देखो ये रथ रथनी जो त्यौहार है ये आपका न्यू मून ऑफ असज, यानी आपका ये जब राखी के आसपास मनाया जाता है। इसमें क्या होता है, रथ और रथनी, रथ एक तरह से कपड़े का रथ बनाया जाता है। रथ is a square frame of wood, wood का बनाया जाता है और उसमें एक क्लोथ बांध दिया जाता है। ये जो रथ है ये निकलता है हरि राय टेम्पल से, और जो रथनी है वो आती है लक्ष्मी नारायण टेम्पल से। रथ और रथनी को जब मिलाते हैं, रथनी is the figure of women made with the cloth. उसके बाद लक्ष्मी और रथनी को, रथ को कहाँ से लाया जाता है, ये रथ रथनी जो है, रथ और एक तरह से ये मतलब जैसे एक तरह से दुश्मन वाला फेस्टिवल है। रथ जो है हरिराय टेम्पल से और रथनी जो है वो लक्ष्मी नारायण टेम्पल से आती है। उसके बाद जो है सिल्क आर्मर्स, पत्थर फेंकते हैं या कॉइन्स फेंकते हैं, जो रखड़ पुण्या, जैसे राखड़ पुण्या का मतलब है रक्षाबंधन, उस दिन जो है रथ और रथनी पे जो है वो फेंके जाते हैं। रथ और रथनी को कहाँ पे जोड़ा जाता है, लक्ष्मी नारायण टेम्पल पे, दोनों को लाते हैं। उसके बाद जैसे ही ये एक रथ आया हरिराय टेम्पल से, रथनी आई लक्ष्मी नारायण, ये दोनों को जैसे ही जोड़ा उसके बाद एकदम से इनको दूर कर देते हैं। जैसे ही दूर करते हैं रथनी को तो चंपावती टेम्पल पे ले जाते हैं, लेकिन जो रथ होता है वो चौगान पे उसको पूरी तरह से फाड़ देते हैं, उसको कपड़े को, मतलब पत्थर मार मार के उस रथ को फाड़ देते हैं, ठीक है। That is marriage and widowhood. But इसका मतलब क्या है, इस त्यौहार को क्यों मनाते हैं? इस त्यौहार का मतलब है जो पहले प्रथा थी कि जो विडोज़ हैं उनकी रीमैरिज नहीं की जा सकती, उस प्रथा पे ये जो त्यौहार है वो मनाया जाता है, Rath and Rathni. Very good after good evening to everyone. I hope कि आपका यहाँ तक जो कंसेप्ट है वो क्लियर हो गया होगा और आपकी जो क्लास है आपको वो इंटरेस्टिंग लग रही होगी। Students, I request everyone to share this video and like this video. Commission का फॉर्म प्रियंका देवी जी पता नहीं कब तक निकलेगा, जब निकलेगा क्लासेस तब तक शुरू हो जाएगी, ठीक है। I hope कि यहाँ तक आपका जो है लेक्चर आपको अच्छा लगा है। एलाइड का एग्ज़ाम कब तक होगा I don't know कब तक होगा, हो सकता है मार्च में हो, मैं किसी चीज़ की श्योरिटी नहीं दे रही, बट हाँ इतना है कि इस बार शायद पेपर जल्दी निकल सकता है। I am not sure about it, but जिस तरह अभी इन्होंने बैन किया था आठ दिसंबर को पेपर, तो मे बी अगर फॉर्म्स निकाले हैं तो फॉर्म्स की जिस दिन लास्ट डेट होगी वो कब आता है, मार्च में, आप ये सोच के चलो it's unpredictable, maybe on March maybe on April. इस टाइम तक ये जल्द से जल्द ये पेपर आएगा और बहुत जल्दी अभी आपके पब्लिक सर्विस कमीशन के भी फॉर्म्स निकलने वाले हैं।
ठीक है, आई थिंक कि यहाँ तक आपको इंटरेस्टिंग लगा है। नेक्स्ट करते हैं। And I request everyone to share और प्लीज़ लाइक दिस वीडियो। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है और पढ़ाने का ढंग अगर आपको अच्छा लगा है तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगी कि आप इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। ठीक है, नेक्स्ट आता है खोल मेला in Pangi, full moon of Magh. ठीक है, और इस दिन क्या होता है, जो हैमलेट्स होते हैं उनको टॉर्च से जलाया जाता है और हर जगह जो है रात को फीस्ट, मतलब एक तरह से खाना, धाम होती है ना जैसे, वैसे ही रात का जो है इस त्यौहार में खाना बनाया जाता है और लोग जो है टॉर्च फेंकते हैं। टॉर्च का मतलब है जिसने टॉर्च जलाई, इसका मतलब देख लो, आइडल जो भी है आ, सामने जो भी मूर्ति होगी उसके ऊपर टॉर्च डालनी है और जो है ये टॉर्च जो है, इन टॉर्च को रात को शेल टॉर्चेज होते हैं जिनको बोलते हैं चैंक। ठीक है, और ये जो टॉर्चेज हैं ये सीधे अखरोट के पेड़ पे फेंकनी है। किस पेड़ पे फेंकते हैं ये? अखरोट के पेड़ पे। जिस टॉर्च अखरोट के पेड़ से सबसे ज़्यादा टकराई, वो जो टॉर्च होगी उसको क्या कहा जाता है, उसको वरदान दिया जाएगा कि उसके घर में बेटा होगा। ये कहानी है, ये त्यौहार जो है ये पांगी में मनाया जाता है। नेक्स्ट आता है जुखाड़ू मेला ऑफ पांगी। ये भी पांगी, जुकारू जो होता है ये पांगी में मनाया जाता है, फागुन शिवरात्रि के बाद मनाया जाता है ये त्यौहार। ठीक है, और इसमें क्या होता है, जैसे मतलब ये त्यौहार जो है जैसे बसंत आती है, बसंत की एक तरफ से बिगनिंग और दूसरा इसमें लोग जो है सत्तू बनाते हैं और एक तरह से डांस करते हैं भाला की, और तरह से मतलब भला डांडा, भला डांडा का मतलब होता है कि सैल्यूट करना कि तुम जो है वो हमेशा अच्छे रहो, उस बेसिस पे। तो आपसे त्योहारों के नाम पूछे जाएंगे, त्यौहार कहाँ मनाया जाता है और किसकी याद में मनाया और किसने शुरू किया। ठीक है, थैंक यू ह्यूमन इंसान। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं टेम्पल्स। अब कौन कौन से टेम्पल्स जो हैं वो आपके चंबा में पड़ते हैं, तो सबसे पहले लेते हैं हम छतराड़ी टेम्पल या शक्ति देवी टेम्पल। ये कहाँ पे है? छतराड़ी। और छतराड़ी कहाँ पे है? चंबा। ये त्योहार, ये जो आपका टेम्पल है ये किसने बनाया था? गुग्गा। और किसके राज में बना था? मेरू वर्मन। ठीक है, जो उसका आर्किटेक्ट था उसने ये टेम्पल जो है बनाया है और जो आर्किटेक्ट का नाम था वो है गुग्गा। ठीक है, चौरासी टेम्पल, एक क्वेश्चन ये बहुत बार इम्पोर्टेंट पूछा जाता है, वेरी इंपॉर्टेंट, हर पेपर में आता है कि चौरासी टेम्पल कहाँ पे है। Is the group of 84 temples, मतलब एक जगह पे चौरासी टेम्पल्स हैं। जो चौरासी टेम्पल्स हैं वो कहाँ पे है? भरमौर में है। ठीक है, ये भी किसने बनाया है? ये भी बनाया है मेरू वर्मन ने।
Lakshmi Narayan temple, Lakshmi Narayan temple जो है ये है Chamba District में, और Chamba District main Chamba town पे, ठीक है। किसने बनाया है? साहिल वर्मन। और जो ये लक्ष्मी नारायण टेम्पल है ये टोटली जो है इसमें छः ग्रुप ऑफ सिक्स टेम्पल्स हैं, यानी इसमें शिव का भी है, लेकिन ज़्यादातर जो मेन टेम्पल है वो वैष्णविज्म सेक्ट से है, ठीक है। मणिमहेश टेम्पल, मणिमहेश कहाँ पे है? भरमौर में है, built by Meru Varman. Narsingh temple, Narsingh temple जो भरमौर में है वो किसने बनाया है? त्रिभुवन देवी ने, ठीक है। उसके बाद देखते हैं आपका और दो तीन मंदिर है, मैं उनके बारे में आपको लिखवा देती हूँ, आप लिख लीजिए प्लीज़। हरि राय टेम्पल, हरि राय ये भी आता है, हरि राय टेम्पल बनाया है लक्ष्मण सिंह, लक्ष्मण वर्मा ने, ये लिख लीजिए अगर आपने लिखना है, ठीक है। नेक्स्ट आता है आपका कामेश्वर। कामेश्वर जो है ये साहू में है, कामेश्वर टेम्पल साहू में है शिव जी का, ठीक है। किसने बनाया है? साहिल वर्मन ने। एक और टेम्पल मैं लिखवा रही हूँ, गौरी शंकर। गौरी शंकर जो है, ठीक है, ये किसने बनाया है? ये भरमौर में है, युगांकर वर्मन ने। एंड मोस्ट एक और है आपका सीताराम मंदिर, सीता बंसी गोपाल मंदिर, सॉरी बंसी गोपाल मंदिर, बंसी गोपाल, ये चंबा में है, बंसी गोपाल कृष्ण का मंदिर है, ये बनाया बालभद्र ने, बालभद्र वर्मन ने, ठीक है। तो ये आपको नाम पता होने चाहिए। एक सीताराम मंदिर है, सीताराम मंदिर जो है ये भी चंबा में है और ये बनाया था राजा पृथ्वी सिंह ने, जो उसकी नर्स थी बाटलू, उसने उसके उस पर बनाया था, ठीक है। तो I hope कि यहाँ तक क्लियर होगा। अब आते हैं हम सेंचुरीज पे। हमें पता है कि हिमाचल के अंदर नेशनल पार्क्स भी हैं और सेंचुरीज भी हैं। National park, great Himalayan national park, Indra Kila, Simbalbara, Pin valley national park, ये सारे नेशनल पार्क्स हैं, ठीक है। लेकिन हम अब क्योंकि यहाँ पर चंबा में कोई नेशनल पार्क नहीं है, चंबा में है सेंचुरी। अब सेंचुरीज क्या होती हैं? सेंचुरीज जिनको अभयारण्य कहते हैं, ठीक है। ये जो अभयारण्य है ये आ, यह शिखर शैली का ही है और जो आपके बाकी मंदिर हैं वो क्लोज शैली के हैं, ठीक है। तो जो आपके ये मंदिर आ, आपकी सेंचुरी है ये होता है ओपन एरिया, ठीक है। लोग जो है यहाँ पे हंटिंग करने जा सकते हैं, लेकिन this is the prohibited area. तो आपकी जो चंबा में कौन-कौन सी सेंचुरीज आती हैं, हम ये कर लेते हैं कि कौन-कौन सी सेंचुरी है। सबसे पहली सेंचुरी है कुगती।
कहाँ से है? चंबा से सतासी किलोमीटर दूर है और इसका जो एरिया है दैट इज़ 378, कई जगह पे 379 स्क्वायर किलोमीटर भी है, ठीक है। Largest wildlife sanctuary in the state, second, it's not first, जो लार्जेस्ट है दैट इज किब्बर, वो कहाँ पे है? लाहौल स्पीति में, ठीक है। दूसरा हम देखते हैं इस, ये जो है इसमें सबसे ज़्यादा हिमालयन ताहर एक एनिमल है वो मिलता है। आपको ये पता होना चाहिए हिमाचल का जो स्टेट, अ, बर्ड है वो है वेस्टर्न ट्रिगोपिन, स्टेट एनिमल है स्नो लेपर्ड। तो ये चीज़ें हमें पहले से ही पता होनी चाहिए। ये जो है कुगती जो है वेस्ट से टुंडा सेंचुरी, ये भी कहाँ की है? ये भी चंबा की है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, और ये एक तरह से जो कुगती सेंचुरी है इसके थ्रू हम मणिमहेश भी जा सकते हैं। सेचुतवान नाला सेंचुरी, ये जो सेचुतवान नाला सेंचुरी है ये भी जो है वो चंबा में है। इसकी मैं आपको स्क्वायर किलोमीटर लिखवा दूं, 103 स्क्वायर किलोमीटर इसका एरिया है, ठीक है। इसके अंदर क्या होता है? Pheasants, musk deers, snow leopards, ibex, these are the variety of trees and animals found in Sichuan. आपने सिर्फ एरिया पता होना चाहिए और कौन सी डिस्ट्रिक्ट में, क्वेश्चंस इस तरह से आएंगे। टुंडा सेंचुरी, मैंने आपको बताया कि वेस्ट से अगर कुगती की साइड से देखो तो वेस्ट में टुंडा है, अगर टुंडा की साइड से देखो तो ईस्ट आएगा। ये क्या है? कनेक्टेड विद द ईस्ट. क्यों? टुंडा से इस साइड को जा रहे हो तो ईस्ट, कुगती से इस साइड को जाओगे तो west. And Indian wild life species होती हैं कौन कौन सी? Himalayan tahr, ibex, pheasants and more. सबसे ज़्यादा इसके अंदर सबसे कम पॉपुलेशन किसकी है? मस्क डियर की। और ये जो टुंडा सेंचुरी है that is covered with coniferous forest. आपको पता है कॉनिफेरस क्या होते हैं? कॉनिफेरस फॉरेस्ट वो फॉरेस्ट होते हैं जो कॉर्न्स के होते हैं, यानी आपके जिम्नोस्पर्म्स होते हैं ये सारे, जिनमें फ्लावर्स नहीं लगते। आपने चीड़ के पेड़ देखे हैं, देवदार के पेड़ देखे हैं, साइकस के पेड़ देखे हैं। ये जो देवदार, चीड़ के पेड़, ये सारे कौन सी कैटेगरी में आते हैं? ये आते हैं कॉनिफेरस कैटेगरी में, ठीक है। क्यों? क्योंकि इस तरह से होते हैं देवदार के पेड़, क्योंकि स्नो काफ़ी ज़्यादा होती है और ये जो स्लांटिंग होते हैं ये इसलिए होते हैं ताकि स्नो जो है इस पर रेजिस्ट ना कर सके। आई होप कि यहाँ तक क्लियर होगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं काला टॉप सेंचुरी, ठीक है। काला टॉप कहाँ पे पड़ता है? खजियार में पड़ता है। और ये जो सेंचुरी है ये किस एरिया पे है? आपकी रावी रिवर। और इसकी जो एरिया है that is 69 square kilometre, ठीक है। कॉनिफेरस और ओक फॉरेस्ट, आपने देखा होगा खजियार के आसपास चीड़ और देवदार के पेड़ और बीच में जो है लेक है। काला टॉप्स जो है ये खजियार से ऊपर पड़ता है। बॉल से अगर हम इसकी बात करें तो खजियार है, तो खजियार लेक के बारे में अभी हमने पढ़ा कि खजियार झील है जो इस काला टॉप सेंचुरी को अच्छा बनाती है या सुंदर बनाती है। अगर हम काला टॉप सेंचुरी की बात करें तो अंदर एक रेडार सिस्टम भी है। वो जो रेडार सिस्टम है उसके थ्रू हम आम जितने भी आपकी डिफेंसेस होती हैं उनको हम पता लगा सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं folk songs and folk dances. Himachal के फोक डांसेस, कई बार क्वेश्चन आता है कि लोक नृत्य और लोक गाने, तो लोक नृत्य कौन से हैं और लोक गाने, जो ये सारे लोक नृत्य हैं, ठीक है। These are the folk dances, F D कर रही हूँ, फोक डांसेस हैं। घुरई, घुरई क्या होती है, ये बेसिकली वुमेन्स जो हैं वो गोले में डांस करती हैं। और एक होता है गद्दी डांस, ये जो डांस है ये स्पेशल जो गद्दी मेल्स होते हैं वो परफॉर्म करते हैं। उसके बाद डांगी, डांगी क्या है, इसमें जो है आपका जो गद्दी फीमेल्स हैं वो सारी गद्दी फीमेल्स सर्कुलर वे से डांस करेंगी और सोहनी और बुखू के जो गाने हैं वो इसमें गाए जाते हैं। बेसिकली छतराड़ी और भरमौर में होता है ये आपका डांगी डांस, ठीक है। डेपक ये कहाँ पे होता है, छतराड़ी में। अब आपको देखना है कि जो चंबा के फेमस डांस है, कई बार ये क्वेश्चन आया है इससे, very important these words important है क्योंकि इसी से क्वेश्चन आया है। झांझर एंड झांकी और हंटर, ये these are the famous dances of Chamba. तो कई बार क्वेश्चन आता है चंबा का प्रमुख नृत्य कौन सा है, तो झांझर और झांकी। सैन जो है वो पांगी में है, और ये जो सैन डांस है ये जो पांगी में जो बुरी आत्माएं या बुरी चीज़ें होती हैं उनको ख़त्म करने के लिए ये डांस किया जाता है। पंगवाल, पांगी के लोगों को पंगवाल बोलते हैं। तो पंगवाल में जो डांस होता है वो का सुबह सुबह जो मैं मेन मेल करते हैं और शाम के टाइम पे फीमेल्स करती हैं ये डांस, पंगवाल डांस, ठीक है। फोक सॉन्ग्स, फोक सॉन्ग्स में अगर हम लोक गानों की बात करें, लोकगीत की बात करें, तो लोकगीत में जो है आजकल फुन्नू रुंझू, कुंजू चंचलो, कुंजड़ी मल्हार, राजा गद्दन। कुंजड़ी मल्हार मैंने आपको बोला मिंजर में गाते हैं। Kunju Chanchalo is the famous song of Chamba, love song है I think. Bhukhu Gaddi, Lachhin Wala, Suhi गीत एज वेल एज सुकरात, ऐसे गाने ज़्यादातर अगर सुना होगा तो कुंजू चंचलो है, फिर आपका फुन्नू रुंझू है। जैसे शिवजी पे भी बहुत ज़्यादा गाने हैं। तो अगर हम चंबा की बात करें तो चंबा के फेमस दो सिंगर्स, एक तो मिस्टर राजीव थापा और मोहित चौहान बिलोंग्स टू चंबा।
ठीक है, जिन्होंने चंबा पे बहुत गाने गाए हैं। तो ये दोनों जो हैं ये फेमस फोक मतलब एक तरह से चंबा से ही गए हैं, तो ये चीज़ें याद पता होनी चाहिए। मॉन्यूमेंट्स, अब आते हैं हमारे स्मारक। चंबा के कुछ मेजर स्मारक हैं। चंपावती टेम्पल, चंपावती टेम्पल जो है राजा साहिल वर्मन ने अपनी बेटी की याद में मनाया था। कहते हैं कि ये जो राजा साहिल वर्मन थे, ये स्टोरी है कि राजा साहिल वर्मन जो थे उस टाइम पे जो राजा साहिल वर्मन को अपनी बेटी पे शक हुआ था कि जो बेटी है वो कहाँ जा रही है, क्योंकि जो चंपावती थी उसको पूजा अर्चना करना मतलब आश्रम जाना बड़ा शौक था। तो एक बार ऐसे ही राजा को शक हुआ और राजा जो है वो इसको चेक करने के लिए गए, तो वहाँ पे ये साधु, एक साधु थे जिससे ये प्रशिक्षण ले रहे थे और शिक्षा ले रही थी। तो साधु कहा जाता है, I am not sure, पर ये स्टोरी है कि चंपावती पे शक किया था, तो जैसे ही जब वो चेक करने गए तो चंपावती जो है वो गायब कर दी गई थी, मतलब उसके साथ गायब हो गई, वहाँ पे उसको कुछ नहीं मिला। तो तब आवाज़ आई थी कि भाई चंपावती ये जो टेम्पल है जो कहाँ पे है, ये पड़ता है आपके चंबा के मेजर, जहाँ पे आपका तहसील, ट्रेजरी बिल्डिंग और पुलिस पोस्ट है वहाँ पे है। तो ये जो है अगर हम वैसे आज की बात करें तो जहाँ पे चंबा का होटल है जो सिटी हार्ट, उसके बिल्कुल सामने जो टेम्पल है दैट इज़ चंपावती टेम्पल. वहाँ पे कहा जाता है कि जब वो गायब होगी तो अंदर से एक आवाज़ आई कि ये तुम्हें श्राप है कि राजा को इसलिए गायब की है कि क्योंकि तुमने अपनी बेटी पे शक किया था, इसीलिए जो टेम्पल है राज कहा जाता है कि ये जो टेम्पल है उसी की याद में उधर से ही आवाज़ आई थी कि अपनी बेटी की याद में इस टेम्पल को बनाया जाए। ये स्टोरी है, ठीक है। किस तरह का है? शिखर स्टाइल। शिखर क्या होता है? चोटी टाइप, ठीक है। स्टोन की कार्विंग्स हैं। और फिर नेक्स्ट करते हैं हम लक्ष्मी नारायण टेम्पल। लक्ष्मी नारायण टेम्पल जो है that is devoted to Vaishnavism. देखा होगा कब बनाया है, राजा साहिल वर्मन ने बनाया है। और इसके अंदर जो है छतरी वो शिखर स्टाइल है, ठीक है। और इसके अंदर सेंक्टम गर्भगृह है जहाँ पे विष्णु की मूर्ति है। और जो इसके ऊपर एक सामने मेटालिक गरुड़ का जो गरुड़ एज ए वाहन जो है विष्णु का, वो एक तरह से पिलर सामने, जब हम लक्ष्मी नारायण टेम्पल में जाएं तो गेट के सामने एक पिलर है, उस पिलर पे गरुड़ का वाहन जो है गरुड़ का बनाया गया था। और मैंने कल आपको बताया था कि औरंगजेब ने राजा छतर सिंह को कहा था कि इस मंदिर को ख़त्म कर दिया जाए, लेकिन राजा छतर सिंह ने यहाँ पे पिनैकल चढ़ाया था। युगांकर वर्मन जो है, जो साहिल वर्मन के बेटे थे, सबसे बड़े बेटे, वहाँ पे कहा जाता है कि इसके लिए जो स्पेशल मूर्ति लानी थी विष्णु की, उसके लिए काफ़ी मशक्क़त करने के बाद युगांकर वर्मन जो है ये मूर्ति लेकर आए थे, ठीक है। 1678 में राजा जो आपके छतर सिंह थे उन्होंने ये जो है ये टेम्पल बनाया, आ, मतलब।
पिनाकल चढ़ाया था और औरंगजेब की बात नहीं मानी थी। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं चामुंडा देवी टेम्पल। चामुंडा देवी टेम्पल जो है जिस चोटी पे है वो कौन सी रेंज है? Shah Madar range of hills है। ठीक है, ये बिल्कुल ऑपोजिट है, मतलब अगर हम चामुंडा देवी टेम्पल पे चले जाएं, ये कांगड़ा का नहीं है, ये चंबा का है, तो ये जब हम ऊपर जाते हैं तो हमें चंबा का पूरा व्यू दिखता है, ऑपोजिट ऑफ चंबा। अगर इस टेम्पल पे चल जाएं, और कहा जाता है इस टेम्पल पे हर साल एक मेला लगता है कि बैरा वाली माता जो है वो हर साल जब सुई मेला ख़त्म होता है तो बैरा वाली माता जो है इस मंदिर में आती हैं और साल में जो है रोज़ यहाँ पे मेला लगता है। मतलब आप मान लो आपके अप्रैल में लगता है, ये दोनों बहनें जो हैं मिलने आती हैं, देवी देवी कोठी से बैरा वाली माता जो है वो यहाँ पे आती है। और ये किसने बनाया था? ये बनाया था राजा उमेद सिंह ने। यहाँ पे बहुत सारी घंटियाँ हैं और कहा जाता है कि इसका घंटे की आवाज़ जो है वो पूरे चंबा में गूंजती है। ठीक है, पूरा नगाड़ा बजता है जब बैरा वाली माता आती है। अखंड चंडी पैलेस, अखंड चंडी पैलेस जो आज का चंबा का मेडिकल कॉलेज है, ठीक है, पहले टाइम पे ये कॉलेज होता था, लेकिन आज क्या है, ये चंबा कॉलेज है। अखंड चंडी जो कॉलेज था इसको बनाया था, इसकी जो हरी छत थी वो बनाई है राजा उमेद सिंह ने। और कब बनाई थी? सत्रह सौ सैंतालीस से लेकर सत्रह सौ पैंसठ तक कहा जाता है। उसके बाद राजा श्याम सिंह ने इसको जो है ब्रिटिश इंजीनियर्स के थ्रू जो है रिफर्मिश्ड किया था। इसी अखंड चंडी में एक दरबार हॉल है, ठीक है। इस दरबार हॉल में पहले कॉन्फ्रेंसेस, राजा की कॉन्फ्रेंसेस होती थी। अब उस टाइम पे, और जब पहले मेडिकल कॉलेज से पहले ये जो दरबार हॉल था यहाँ पे फंक्शंस होते थे, बहुत बड़ा हॉल था। इसको मार्शल हॉल, दरबार हॉल को पुराने टाइम पे मार्शल हॉल भी बोला जा सकता था। क्यों? क्योंकि ये जो हॉल है वो मार्शल ने बनाया था। उसके बाद जो राजा भूरी सिंह थे, जिसके नाम पे भूरी सिंह म्यूज़ियम बना है, उन्होंने यहाँ पे एक फीमेल्स के लिए जनाना महल बनाया और रेजिडेंस ऑफ रॉयल लेडीज़, जितनी भी रॉयल रा, राजकुमारियाँ या जो राज रानियाँ थी उनके लिए एक फेमस जो है एक सेक्शन बनाया था फीमेल महल, जिसको जनाना में महल कहते हैं, ठीक है। और ये जो आपका अखंड चंडी पैलेस है, that is the fusion of Mughal art, ठीक है, और ब्रिटिश आर्किटेक्चर। आज जो है 1973 में रॉयल फैमिली जो थी उन्होंने ये जो था फेमस पैलेस अखंड चंडी, उसको कॉलेज के बेसिस पे गवर्नमेंट को दे दिया था, ठीक है। आई होप कि यहाँ तक आपका क्लियर होगा।
चर्च ऑफ स्कॉटलैंड, जो चंबा का चर्च है उसको चर्च ऑफ पहले क्या बोला जाता था, सेंट एंड्रयू चर्च। उसके बाद जो है इसको किसने बनाया, first missionary reverend William Ferguson ने अठारह से अठारह सौ तिहत्तर तक, ठीक है। और आज जो नया चर्च है वो कब बना, जो उसको रेनोवेट किया है वो 17 फरवरी अठारह सौ निन्यानवे में। नेक्स्ट देखते हैं आपका भूरी सिंह म्यूजियम। ये जो भूरी सिंह म्यूजियम है ये कब बना, 14 सितंबर। इससे बहुत बार क्वेश्चन आता है कि where is Bhuri Singh museum situated, that is in Chamba. किसने बनाया है, राजा भूरी सिंह ने बनाया था। कब रूल किया था, 1904 से लेकर 1919 तक। और जो जे पी एच फोगेल हैं इंडोलॉजिस्ट, उन्होंने इसके बारे में चंबा की हिस्ट्री के बारे में इस पे जो है एक एक्सपर्ट थे जिन्होंने काफ़ी सारे मिनिएचर्स इस स्टोर पे रखे हैं। इस जैसे शारदा स्क्रिप्ट, प्रशस्ति, जितनी भी इंस्क्रिप्शंस हैं वो लिखी गई हैं। अगर इस ये चंबा का म्यूज़ियम है भूरी सिंह, अगर हम अंदर जाएं तो हमें काफ़ी सारी जो है आपको इंस्क्रिप्शंस मिलेंगी भूरी सिंह के, मतलब जो राजा के शाहजहाँ के टाइम पे जो इनके मिनिएचर्स हैं। कुछ मिनिएचर्स तो विक्टोरियन जो म्यूज़ियम है लंदन में वहाँ पे भी रखा गया है, ठीक है। उसके बाद चंबा मिनिएचर पेंटिंग्स, जो पेंटिंग्स हैं कला और संस्कृति, देखो चंबा की जो पेंटिंग्स हैं वो ज़्यादातर गुलेर पेंटिंग से आई हैं। पहली सबसे पुरानी पेंटिंग है हमारी बशोली जो जम्बा जम्मू से ली गई है। उसके बाद आती है गुलेर पेंटिंग। जब सब किसके टाइम पे सबसे ज़्यादा पेंटिंग जो थी चंबा की वो बहुत हाई गई थी, पृथ्वी सिंह और राजा उदय सिंह और जय सिंह के टाइम पे ये पेंटिंग शुरू हुई थी। और चरहट सिंह जो थे उन्होंने इसको पूरी तरह से इस्टेब्लिश किया था, ठीक है। उसके बाद राजा पृथ्वी सिंह आए। निक्कू जो था that is the famous artist of this miniature, ठीक है। और यहाँ पे जो पेंटिंग्स थी वो किस चीज़ की की जाती थी, राजा राधा रानी, कृष्णा, इस तरह से जो है कृष्णा की, शिव की ये पेंटिंग्स हैं। और आज के स्टेज पे एक चंबा मिनिएचर पेंटिंग का मैं आपको एक और चीज़ बता दूँ, पद्मश्री, इसके लिए पेंटिंग के लिए आज पद्मश्री मिस्टर विजय शर्मा जो है उनको पद्मश्री अवार्ड मिला है कला के लिए, ठीक है, पद्मश्री अवार्ड। और एक आता है आपकी चंबा रुमाल। चंबा रुमाल जो है एक तरह से रेक्टेंगुलर कपड़ा होता है जिसमें दोनों साइड जो हम कढ़ाई करते हैं तो ऐसा लगता है दोनों साइड सीधी है। और ये जो है राजा उमेद सिंह ने चंबा रुमाल को बनाने के लिए रंग महल, एक मॉन्यूमेंट है आपका रंग महल, रंग महल किसने बनाया है? राजा उमेद सिंह ने। क्यों बनाया है? चंबा रुमाल को बनाने के लिए उसके बेसिस पे रंग महल बना था। और चंबा रुमाल के लिए भी चंबा में एक फेमस लेडी हैं मिसेस ललिता वकील, ठीक है, इनको नेशनल अवार्ड मिला है, ये चीज़ पता होनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद निक्कू, छज्जू, हरजू, हरजू आर द फेमस जो आर्टिस्ट थे वो इस चीज़ के हैं। यहाँ पे लिखा भी है दुर्गा लहरू, दुर्गा मियाँ, जारा सिंह ये भी थे, और उसके साथ आपके यहाँ पे लिखा भी है निक्कू जो है that is the famous painter of this site, Harju, ठीक है। उसके बाद ये जो थे आपके मेन मिनिएचर्स और मेन पेंटिंग्स थी। अगर कुछ रहता है तो आप कमेंट सेक्शन पे लिख सकते हैं, but this completes the Chamba section. उसके साथ मैं आपको चार क्वेश्चंस जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो क्वेश्चंस जो हैं मैं थोड़े बहुत आपके साथ डिस्कस कर लेती हूँ। जैसे चंबा में राजाओं की उपाधि कैसे दी जाती थी, तो जो चंबा में राजाओं की उपाधि थी वो क्या थी आपकी? वर्मन। चौरासी टेम्पल्स कहाँ हैं? भरमौर, ठीक है। उसके बाद आपने मुझे बताना है चंबा में चित्रकला की कौन सी शैली जो है सबसे ज़्यादा शैली जो है वो बशोली शैली, उसके बाद गुलेर कलम, ठीक है। उसके बाद आप मुझे एक चीज़, चंबा में, चंबा से रिलेटेड उन 920 ईस्वी में चंबा रियासत से चंबा टाउन किसने बनाया था? राजा साहिल वर्मन ने। कुछ क्वेश्चंस हैं जो पूछे जाते हैं। हिमाचल को के किस जिले को शिव भूमि के नाम से जाना जाता है? दैट इज़ योर भरमौर, ठीक है। एक टेम्पल जिसको बोलते हैं यमराज का टेम्पल, पूरे वर्ल्ड में एक ही यमराज का टेम्पल है जो कहाँ पे है? चौरासी देव के का जो मंदिर है आपके भरमौर में, पूरे वर्ल्ड में एक ही यमराज का मंदिर है जो कहाँ पे है? भरमौर में। एक चीज़ याद रखना है, ठीक है। और इसकी स्टोरीज भी बहुत ज़्यादा है। लॉर्ड कर्जन जो है वो चंबा कब आए थे? 1900 में आए थे। तो ऐसे ऐसे क्वेश्चंस हैं जो हम करेंगे स्टूडेंट्स जिनको ये लगता है कि भाई क्वेश्चन सेक्शन तो मैंने पहले भी एलाइट में पुराने पेपर शेयर किए थे, हम फिर से वो दोबारा करेंगे। आई होप कि यहाँ तक आपको सेक्शन अच्छा लगा है और पढ़ाने का तरीका भी अगर आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ शेयर कीजिए इस वीडियो को और लाइक कीजिए। अगर किसी के डाउट्स हैं तो प्लीज़ मैं देख लेती हूँ एक बार।
अगर किसी का कोई भी डाउट है तो प्लीज़ ज़रूर बताएं। एंड I hope कि आपको ये जो लेक्चर है वो अच्छा लगा है एंड uh, कोई डाउट नहीं है तो चंबा का जो सेक्शन है हमारा, मैंने यहाँ पे चंबा का सेक्शन कंप्लीट किया है। अब हम नेक्स्ट सेक्शन लेकर आएंगे आपके लिए कोई और डिस्ट्रिक्ट, वो मैं अभी तक आपको बताऊंगी नहीं कि कौन सी डिस्ट्रिक्ट हम लेकर आएंगे। That is the surprise for tomorrow. हाँ, कल के सेक्शन में अगर किसी को डाउट्स हैं चंबा से रिलेटेड वो पूछ सकते हैं। हम एमसीक्यूज़ जो हैं वो ने कल करेंगे। चंबा के जो एमसीक्यूज़ हैं कल आपके लिए, चलो नेक्स्ट डिस्ट्रिक्ट नेक्स्ट वीक से कल आपके लिए सिर्फ चंबा से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस बनते हैं मैं आपके लिए वो क्वेश्चंस लेकर आऊँगी। तो कल हमारे चैनल पे बने रहना, क्योंकि इस डिस्ट्रिक्ट से रिलेटेड अगर कोई टॉपिक रह गया होगा तो हम उस एमसीक्यूज़ के साथ आपको शेयर करेंगे। I hope कि आपको ये लेक्चर अच्छा लगा। And again I am saying students please like and share this video. अगर कंटेंट अच्छा है तो जितने भी लोग आज नए बने हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए। That's all for today. और सारे जो भी फीडबैक्स हैं वो कमेंट सेक्शन पे लिखना, ठीक है। तो that's all for today. Have a nice day and good evening to everyone.
और हाँ, अगर आप फर्स्ट टाइम YouTube चैनल पर आए हैं तो Preprise चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और हाँ, शेयर करना मत भूलिएगा।